इस लेक्चर में हम Reservation Quota लिमिट और Indra Sawhney case के बारे में डिटेल से स्टडी करेंगे। ये आपके प्रीलिम्स और मेंस दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। और अभी रिसेंटली न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि तमिलनाडु गवर्नमेंट ने सुप्रीम कोर्ट की कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच से कहा है कि रिजर्वेशन इंडिविजुअल states में सब्जेक्टिव satisfaction से होनी चाहिए, मतलब जो इंडिविजुअल states की जो सब्जेक्टिव satisfaction है उसके हिसाब से ही रिजर्वेशन परसेंटेज होनी चाहिए। कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का मतलब है जी ग्रुप ऑफ जज बैठ जाते हैं और कोई कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन पे डिसीजन लेना हो उसको बोलते हैं जी कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच, मतलब इसमें कुछ जज होते हैं जो डिसीजन लेते हैं कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से। और सब्जेक्टिव satisfaction का क्या मतलब है कि इंडिविजुअल की states की कोई भी मान लो राज्य है उसकी सब्जेक्टिव satisfaction के हिसाब से डिसीजन लेना है कि परसेंटेज कितनी देनी है। सब्जेक्टिव satisfaction का मतलब है जी states की डिस्क्रिशन, मतलब स्टेट की अपनी मर्जी है, अपनी इच्छा है कि वो आइडेंटिफाई करेगा कि उसके स्टेट में कौन socially and educationally backward classes है और फिक्स करेगा कि रिजर्वेशन की कितनी परसेंटेज उस स्टेट को देना चाहिए गवर्नमेंट जॉब में या एजुकेशनल एडमिशन्स में या एडमिशन मतलब एजुकेशनल इंस्टीट्यूट, कॉलेज, स्कूल वगैरह में कितनी रिजर्वेशन देनी चाहिए, ये स्टेट खुद डिसाइड करे, हर राज्य खुद डिसाइड करे अपनी इच्छा से, स्टेट के डिस्क्रिशन से। ये है सब्जेक्टिव satisfaction का मतलब। तो स्टेटमेंट में सिर्फ इतना पूछा जा सकता है कि ये सब्जेक्टिव satisfaction का मतलब क्या है, क्योंकि आजकल प्रीलिम में देख रहे हो आप ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं। अब ये Indra Sawhney case क्या है? Indra Sawhney case है जी, 9 जज बेंच बैठी थी Indra Sawhney case में। ये 1992 का केस है, 1992 का। इस केस को मंडल कमीशन केस भी बोला जाता है। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने रिजर्वेशन की जो सीलिंग है वो 15% तक इम्पोज कर दी, यानी कि आप रिजर्वेशन 50% से ज़्यादा नहीं दे सकते। जैसे मान लो जी 100 वैकेंसी निकली है, 100 वैकेंसी निकली है किसी पोस्ट में, मान लो IAS की वैकेंसी निकली है जी, UPSC की वैकेंसी निकली है, सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की मान लो 500 वैकेंसी निकली है एक साल में, और उनमें से क्या है सिर्फ 50% से ज़्यादा आप रिजर्वेशन नहीं रखोगे, ज़्यादा से ज़्यादा 50% ही रख सकते हो, उससे कम रखोगे। जैसे 50% कितना हो गया 500 का 250, तो 250 आप रिजर्व रखोगे और 250 जनरल के लिए रहेंगी, जनरल कास्ट के लिए, और बाकी की रिजर्व रख सकते हो। अब ये डिटेल से देख लें Indira Sawhney case, Indira Sawhney and others versus Union of India case 1992 का ये इसका पूरा नाम है। सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा था कि प-, इसके लिए क्या है मंडल कमीशन बैठाया गया था, जिसमें गवर्नमेंट ने ओबीसी को, ओबीसी को 20% रिजर्वेशन दी मंडल कमीशन की रिकमेंडेशन पे। तो ये केस गया सुप्रीम कोर्ट में, जो केस जाना जाता है इस नाम से, Indra Sawhney case से। Indra Sawhney case का नाम है 1992 का। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि चलो ठीक है, जो आपने बैकवर्ड क्लास को रिजर्वेशन दिया 27%, ये बिल्कुल सही है, लेकिन इसके साथ साथ ही इस मंडल कमीशन ने रिकमेंड की थी कि इकोनॉमिकली बैकवर्ड सेक्शन है ऑफ हायर कास्ट, मतलब जनरल कास्ट के जो लोग हैं, हायर कास्ट के लोग हैं, उनमें भी जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन है, इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लास है, उनको टेन परसेंट की रिजर्वेशन दी जानी चाहिए। लेकिन ये जो सेकंड स्टेटमेंट थी ये सुप्रीम कोर्ट ने स्ट्राइक डाउन कर दी, मतलब कि ये रद्द कर दी, कैंसिल कर दी। लेकिन इसको 27% जो बैकवर्ड क्लास को दिया था इसको अपहोल्ड कर दिया, मतलब इसको सपोर्ट किया कि हाँ ये रहेगी आप दो, लेकिन ये नहीं दे सकते टेन परसेंट। क्यों? सुप्रीम कोर्ट ने कहा क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है कि आप एजुकेशनली या सोशनली, दो ही क्राइटेरिया किसी को रिजर्वेशन देने के लिए, कि अगर कोई एजुकेशनली या सोशली बैकवर्ड है, मतलब या तो शिक्षित रूप से या सामाजिक रूप से पिछड़ा हुआ है, उसी वर्ग को, उसी कैटेगरी को आप दे सकते हो। इकोनॉमिक कैटेगरी के हिसाब से आप नहीं देख सकते क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा कोई प्रोविजन नहीं है। जो कि अभी आपको पता है one hundred third amendment act pass किया गया और इसके थ्रू क्या है, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन को, जनरल कास्ट के इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन को टेन परसेंट रिजर्वेशन दी टू थाउजेंड नाइन में, टू थाउजेंड नाइनटीन में ये पास हुआ ये अमेंडमेंट एक्ट, तो ये टू थाउजेंड नाइनटीन में दी गई। ये इससे पहले नाइनटीन नाइंटी टू में भी इंट्रोड्यूस करने की कोशिश की गवर्नमेंट ने, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने स्टक डाउन कर दिया। लेकिन अब क्यों नहीं किया? क्योंकि अब कॉन्स्टिट्यूशनल, कॉन्स्टिट्यूशन में ही अमेंडमेंट कर दिया था गवर्नमेंट ने, संविधान में अमेंडमेंट करके ये रिजर्वेशन दी थी इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन को। तो ये केस था जी Indra Sawhney का। और इसमें क्या कहा था सुप्रीम कोर्ट ने, इस केस में कहा था कि आप कंबाइंड रिजर्वेशन चाहे आप ओबीसी को दो, चाहे एससी को दो, चाहे एसटी को दो, चाहे फिजिकल हैंडीकैप्ड को दो, चाहे किसी को दो, उसकी लिमिट फिफ्टीन परसेंट से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। इंडिया की पॉपुलेशन जितनी भी वैकेंसी निकले, जैसे मान लो हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड वैकेंसी निकली है तो फिफ्टी परसेंट तक की सारी रिजर्वेशन इसके अंदर आनी चाहिए, फिफ्टीन परसेंट जनरल सीट के लिए नहीं होनी चाहिए। और जनरल सीट में आपको पता है, जनरल सीट में ऐसा नहीं है कि सिर्फ जनरल कैटेगरी के लिए होंगी। अगर कोई ओबीसी का बंदा भी मान लो उतनी रैंक ले आता है, इतने नंबर ले आता है कि वो जनरल कैटेगरी से ज़्यादा है, तो फिर वो जनरल सीट पे कॉम्पीट करेगा। या एस सी एस टी का कोई लेके आता है इतने नंबर जनरल कैटेगरी से ज़्यादा, तो वो जनरल सीट है जो उसके लिए कॉम्पीट करेगा, उसके सीट ले सकता है। तो ये सारा मामला था। अब इसी से जो ये Indra Sawhney का केस था, क्रीमी लेयर का कंसेप्ट का ओरिजिन होता है, इसमें मतलब रूट देखने को मिलता है, इसकी जड़ कैसे। क्रीमी लेयर का कंसेप्ट तो बाद में आया, क्रीमी और non creamy. Non creamy creamy का क्या मतलब है जी? ये मतलब है जी, ये एक डिबेट उठी कि ओबीसी कैटेगरी को जो रिजर्वेशन दी हुई है इसमें क्या है जी, बहुत सारे ऐसे पीपल हैं जो रिच पीपल हैं और उनकी कंडीशन सोशली भी और एजुकेशनली भी बहुत अच्छी है, तो ऐसे पीपल को क्या है क्रीमी लेयर में रखा जाए। क्रीमी लेयर में यानी कि जिनकी कंडीशन बहुत अच्छी है उन्हें क्रीमी लेयर में रखा जाए, और जो पुअर पीपल हैं ओबीसी में उन्हें नॉन क्रीमी में रखा जाए। तो इनमें कैटेगरी डिवाइड करी जाए और जो नॉन क्रीमी लेयर है यानी कि जो पुअर पीपल हैं ओबीसी में उनको प्रेफरेंस दी जाए जॉब में, एजुकेशनल जॉब में रिजर्वेशन के लिए या फिर किसी में भी गवर्नमेंट जॉब में या इंस्टीट्यूशनल कॉलेज वगैरह में उनको प्रेफरेंस दी जाए। तो ये कंसेप्ट भी यहीं से निकल के आता है। इसमें कहा था जी कि reservation of backward class should be confined to initially appointment only and not extend to promotion. इस जजमेंट में कहा था कि जो आप ओबीसी को रिजर्वेशन दे रहे हो वो सिर्फ इनिशियल अपॉइंटमेंट तक ही लिमिट रहनी चाहिए उसकी, आप प्रमोशन में नहीं दोगे, समझ गए हो? जैसे मान लो जी जब भर्ती हुई, रिक्रूटमेंट हुआ, तो तभी आप रिजर्वेशन दोगे, ऐसा नहीं है कि बाद में मान लो प्रमोशन के लिए भी आप रिजर्वेशन दो। प्रमोशन के रिजर्वेशन के लिए जी एस सी एस टी के लिए है अभी। जैसे मान लो आपके एक डिपार्टमेंट है कोई, मान लो रिवेन्यू डिपार्टमेंट में, इसमें हंड्रेड कर्मचारी हैं और इसमें मान लो जी एट्टी परसेंट जनरल कैटेगरी के हैं, समझ गए। और पॉपुलेशन कितनी है जनरल कैटेगरी की, लगभग सेंसस के हिसाब से फिफ्टीन परसेंट, फिफ्टी परसेंट। तो ये क्या है कि जो ट्वेंटी सेवन परसेंट इसमें क्या है, ये ओबीसी के लिए तो रखा नहीं गया प्रमोशन में रिजर्वेशन, लेकिन एससी एसटी के लिए रखा गया। क्या कि एससी की पॉपुलेशन मान लो फिफ्टीन परसेंट है और एसटी की मान लो सेवन पॉइंट फाइव परसेंट, समझ लो, मान लो आप इतनी है seven point five percent fifteen percent. तो इसमें जैसे मान लो रेवेन्यू डिपार्टमेंट में हंड्रेड लोग काम करते हैं तो एस सी एस टी के पॉपुलेशन के हिसाब से fifteen percent seven point five percent लोग S C S T category के होने चाहिए। तो इसको फुलफिल करने के लिए अगर मान लो एस सी एस टी के कैंडिडेट एडुकेटली रिप्रेजेंट नहीं है, मतलब कि उपयुक्त रूप से उनका रिप्रेजेंटेशन नहीं है कि इतने लोग नहीं है पॉपुलेशन के हिसाब से, तो उन लोगों को प्रमोट किया जा सकता है अगर सेम सर्विस है, सेम सर्विस होनी चाहिए। जैसे मान लो सेम सर्विस का मतलब है जी अगर जनरल कैटेगरी का बंदा है चालीस साल उसने जॉब की है और उसका प्रमोशन होना है, एक एस सी एस टी का है उसने भी चालीस साल जॉब की है और उसका प्रमोशन होना है। और अगर मान लो किसी डिपार्टमेंट में हंड्रेड लोग काम करते हैं और उसमें ऑलरेडी एट्टी परसेंट क्या है जनरल के हैं, बीस परसेंट ही ऐसे हैं जो O B C S C S T से हैं, तो इनकी रिप्रेजेंटेशन क्योंकि जनरल कैटेगरी की तो ऑलरेडी है ना, तो जनरल कैटेगरी का जो है ना, जनरल कैटेगरी का उसको क्या है कि रिज-, उसे प्रमोशन ना दी जाएगी, फिर एस सी एस टी को प्रमोशन दी जाएगी इससे पहले, क्योंकि इसकी सेम सर्विस है और इसकी रिप्रेजेंटेशन नहीं है उस डिपार्टमेंट में। तो ये सारा प्रमोशन का फंडा है। लेकिन इसमें जो Indra Sawhney case था उसमें कहा था कि ओबीसी को आप प्रमोशन में रिजर्वेशन नहीं दोगे, सिर्फ इनिशियल अपॉइंटमेंट में दोगे, ये सारा केस था। अब breach of limit by states, अब क्या है जी स्टेट्स ने जी जो फिफ्टी परसेंट रिजर्वेशन की लिमिट रखी थी सुप्रीम कोर्ट ने Indra Sawhney के केस में, उसका उल्लंघन किया है स्टेट ने कई बार। कब कब किया है ये देखेंगे हम। सुप्रीम कोर्ट ने ये जजमेंट पास किया Indra Sawhney का नाइनटीन नाइंटी टू में, जिसमें फिफ्टीन परसेंट की लिमिट रखी, लेकिन ये कई बार ब्रीच कर दी गई जी, उल्लंघन किया गया, इसका वायलेशन किया गया। महाराष्ट्र ने, तेलंगाना ने, तमिलनाडु, हरियाणा, छत्तीसगढ़, राजस्थान, मध्य प्रदेश, इन गवर्नमेंट ने किया जी। तमिलनाडु ने जी तमिलनाडु रिजर्वेशन एक्ट है नाइनटीन नाइंटी थ्री का, जो सिक्सटी नाइन परसेंट तक रिजर्वेशन प्रोवाइड करता है स्टेट गवर्नमेंट जॉब में और एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में, तो इसने ब्रीच की ये लिमिट है। जनवरी टू थाउजेंड में Governor of erstwhile state of Andhra Pradesh ने डिक्लेयर कर दिया कि 100% रिजर्वेशन मिलेगी एसटी कैटेगरी के स्टूडेंट को, मतलब कैंडिडेट को, शेड्यूल ट्राइब के जो लोग हैं उनको मिलेगी in the post of school teacher in scheduled area. Andhra Pradesh में जी कुछ शेड्यूल एरिया है, शेड्यूल एरिया ऐसे होते हैं प्रेसिडेंट नोटिफिकेशन जारी करके बस नोटिफिकेशन में लिख देता है कि ये एरिया शेड्यूल एरिया, जहाँ पे मान लो अनुसूचित जनजाति के लोग रहते हैं जी, ट्राइबल वगैरह, उन एरिया को शेड्यूल एरिया घोषित कर दिया जाता है, जहाँ पे majority of people ST category के, मतलब जनजाति, जंगली जनजाति रहती है जहाँ पे। तो ऐसे एरिया में आंध्र प्रदेश ने कर दिया जी कि 100% रिजर्वेशन स्कूल टीचर जो बनेंगे उनमें एसटी कैटेगरी के होंगे। लेकिन ये बाद में जी अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया अपेक्स कोर्ट ने, इसे, इसे स्ट्रक डाउन कर दिया, कैंसिल कर दिया और ये ब-, बाद में रद्द हो गई ये जो भी प्रोविजन बनाई थी। Maharashtra state reservation for socially educationally backward classes act बनाया जी 2018 में, महाराष्ट्र स्टेट गवर्नमेंट ने ये एक्ट बनाया, जिसके थ्रू 12% टू 13% कोटा बेनिफिट दिया गया मराठा कम्युनिटीज़ को, जो कि 15% की जो लिमिट थी उससे अब दिया गया। 50% तो पहले ही रिजर्वेशन है, उससे ऊपर दिया गया 12 टू 13% रिजर्वेशन मराठा कम्युनिटी को। ये एक्ट इनेक्टमेंट किया जी 2018 में। तो स्टेट ने बार बार इस लिमिट को ब्रीच किया है जी, उल्लंघन किया है। ये आप एग्जाम्पल देख सकते हो, मतलब जब भी आप मेंस का आंसर लिखोगे तो ये एग्जाम्पल देके अपने आंसर को सब्सटेंशिएट कर सकते हो, मतलब अपने आंसर को पावरफुल बना सकते हो, जिससे आपको क्या है एग्जाम्पल के साथ अगर आंसर लिखोगे तो आपको नंबर ज़्यादा मिलेंगे। अब states की कंसर्न क्या है जी, स्टेट की प्रॉब्लम क्या है। देखो तमिलनाडु कर्नाटक ने एग्रीड किया है महाराष्ट्र के साथ कि 15% की जो 50% की सीलिंग लिमिट है रिजर्वेशन पे, जो Indra Sawhney जजमेंट में इंट्रोड्यूस की थी, वो was not cast in stone. Cast in stone का क्या मतलब है जी, ये परमानेंटली फिक्स्ड नहीं होनी चाहिए, फर्मली एस्टेब्लिश नहीं होनी चाहिए। तो ये स्टेट की कंसर्न है। इन तीनों स्टेट ने बोला है कि ये परमानेंटली फिक्स नहीं होनी चाहिए, ये क्या है जी, फ्लेक्सिबल होनी चाहिए। Indra Sawhney जजमेंट को रिक्वायर्ड है रीलुक की। इन तीनों स्टेट ने कहा कि Indra Sawhney case को दोबारा से रिव्यू किया जाए, और क्योंकि 1992 में ये केस सुनाया गया था रिजर्वेशन का, और उससे अब तक 1992 से लेके अब तक लगभग कितने साल हो गए जी, लगभग 30 ईयर्स हो गए अब तक। तो ये क्या है, मतलब 28 ईयर हो गए लगभग, मान लो 30 ईयर मान लो, कि ये क्या है कि अब जब से अब तक जो सिचुएशन है वो चेंज हो चुकी है, तो इस केस का भी रिव्यू किया जाना चाहिए। और इसके रिगार्डिंग क्या है जी, also there is a contention regarding the constitutional act of 2018। Constitution act बनाया था जी एक 102nd amendment act 2018 में, जिसके थ्रू क्या है, national commission for backward class को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दे दिया गया, मतलब एक संवैधानिक संस्था बना दी national commission for backward class, backward class के लिए एक कमीशन बना दिया आयोग। ये अब क्या करता है, ये आइडेंटिफाई करता है जी और प्रोवाइड करता है कि कौन कौन सी सोशली और एजुकेशनली बैकवर्ड क्लास है ओबीसी में, ये आइडेंटिफाई करता है। लेकिन स्टेट गवर्नमेंट का ये कहना है जो ये अमेंडमेंट किया गया 102nd constitutional amendment और जिसके थ्रू ये कमीशन बनाया गया बैकवर्ड क्लास के लिए, ये स्टेट अथॉरिटीज़ के साथ क्या है, इंटरफेयर करता है, हस्तक्षेप करता है।
To provide a benefit of socially educationally backward class in their own jurisdiction, मतलब वो अपने अपने जुरिस्डिक्शन में, अपने स्टेट में वो रिजर्वेशन देना चाहते हैं एजुकेशनल और सोशली बैकवर्ड क्लास को। तो ये कमीशन बीच में इंटरफेयर करता है, हस्तक्षेप करता है कि आइडेंटिफाई करने में कि कौन सी ओबीसी क्लास होनी चाहिए कौन सी नहीं। तो ये एक इनकी कंसर्न है जी स्टेट की। लेकिन ministry of social justice और एम्पावरमेंट ने जी कहा है कि power to identify socially और educationally backward class lies with parliament only with reference to the central list. इसने कहा है जी मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस ने कि अगर सेंट्रल लिस्ट में किसी को रिजर्वेशन देनी है ओबीसी को, तो ये आइडेंटिफाई करने की जिम्मेदारी है जी पार्लियामेंट की। वो पार्लियामेंट आइडेंटिफाई करेगा कि कौन सी सोशली और एजुकेशनली बैकवर्ड क्लास है। लेकिन अगर मान लो जी स्टेट क्या है कि अपने लिए स्टेट के लिए सेपरेट लिस्ट बना सकता है कि रिजर्वेशन देने के लिए आप स्टेट में मान लो रिजर्वेशन देना चाहते हो, सेपरेट लिस्ट बना सकता है कोई भी राज्य state socially and educationally backward class के लिए। लेकिन सेंट्रल लिस्ट में अगर किसी को रिजर्वेशन देना है तो वो केवल और केवल पार्लियामेंट बना सकता है। ये मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस ने इनके जवाब में बोला। अब हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में क्या प्रोविजन है जी रिजर्वेशन की, अभी क्या कंडीशन है सारी देखते हैं। कॉन्स्टिट्यूशनल एंड रिजर्वेशन, देखो गवर्नमेंट ने 1995 में एक अमेंडमेंट लेके आया, सेवेंटी सेवन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट, ये कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट किया। जब Indra Sawhney वर्डिक्ट ने कहा था कि had held there would be a reservation only in initial appointment and not promotion. ये क्या कहा Indra Sawhney case ने? Indra Sawhney case ने कहा कि आप क्या है प्रमोशन में रिजर्वेशन नहीं दोगे, सिर्फ इनिशियल अपॉइंटमेंट में दोगे। ये ओबीसी के लिए और एससी एसटी के लिए, सबके लिए ऐसा बोला उसने, ओबीसी के लिए भी बोला, एससी एसटी के लिए भी बोला। लेकिन जब ये seventy seventh constitutional amendment act pass किया गया 1995 में, इसके साथ एक आर्टिकल जोड़ दिया कॉन्स्टिट्यूशन में, संविधान में। कौन सा आर्टिकल? क्लाउज फोर ए, ये जोड़ दिया जी आर्टिकल सिक्सटीन फोर ए। इसमें कहा गया कि ये एम्पावर करता है स्टेट को, स्टेट का मतलब है जी गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट, कि वो क्या है, उनके पास पावर है, वो बना सकती हैं कोई ऐसा law provision to make a provision for reservation in the matter of promotion to S C S T employees. वो क्या है जी, वो प्रमोशन में रिजर्वेशन देने के लिए ऐसा कानून बना सकती हैं कि S T S T employees को रिजर्वेशन दी जाए एम्प्लॉयज़ मतलब प्रमोशन में भी। अगर स्टेट को ऐसा लगता है कि ये एस सी एस टी के कैटेगरी जो हैं आर नॉट एडुकेटली रिप्रेजेंटेटिव, मान लो जी वो जो एग्जांपल लिया था हमने रेवेन्यू डिपार्टमेंट का, अगर हंड्रेड एम्प्लॉय काम करते हैं उनमें क्या है जी एट्टी परसेंट मान लो जनरल कैटेगरी से हैं और एस सी एस टी का कोई रिजर्वेशन यहाँ पे, मतलब एस सी एस टी के जो हैं मान लो सेक्रेटरी लेवल पे एस सी एस टी का कोई यहाँ पे वही नहीं है, रिप्रेजेंटेशन ही नहीं है, एस सी एस टी के कैटेगरी के लोग हैं ही नहीं। तो अगर मान लो अब प्रमोशन की बारी आई है चालीस, ये एक जनरल कैटेगरी का पर्सन है जी ए, इसकी 40 ईयर इसने काम किया है डिपार्टमेंट में, और एक एस सी एस टी का है जी कोई भी, उसने भी 40 ईयर किया है। तो अगर इसमें प्रमोशन करना है सेक्रेटरी लेवल पर, और सेक्रेटरी लेवल पर जितने भी लोग हैं उनमें लगभग 80% जनरल कैटेगरी के हैं, और जो एस सी एस टी के जी उनका बहुत ही कम है, या तो ओ बी सी के हैं जनरल कैटेगरी के। तो इनको क्या जी रिप्रेजेंटेशन देने के लिए तो फिर इन्हें प्रमोशन किया जा सकता है, ऐसा इस अमेंडमेंट में कहा जी, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट किया, तो ऐसा स्टेट बना सकती है कोई लॉ, समझ गए। और जो भी ये जी लॉ, इसमें एक और किया जी एट्टी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट किया जी, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2000 में, 2000 में, इसमें आर्टिकल 16(4 भी जोड़ा, जिसमें कहा जो which says unfilled S C S T quota, कि जैसे मान लो जी आज रिजर्व, मान लो आज भर्ती निकली है जी इस ईयर में 100 मान लो पोस्ट निकली है, और इनमें एस सी एस टी की जो पोस्ट थी वो थी मान लो 25 पोस्ट थी जी, 25 पोस्ट मान लो आप, इतनी पोस्ट थी एस सी एस टी के लिए रिजर्व थी। लेकिन ये क्या है, इस साल जो भर्ती हुई रिक्रूटमेंट हुआ वो केवल 15 ही भर पाई, 10% सीट एस सी एस टी की जो है खाली रह गई एम्प्टी। तो अब क्या है जी, सुप्रीम कोर्ट का कहना था कि इन्हें आप कैरी फॉरवर्ड नहीं करोगे। कैरी फॉरवर्ड का मतलब है अगले साल जब 100 वैकेंसी निकली तो ये 10 इसमें नहीं जोड़ोगे, क्योंकि 10 आप इसमें जोड़ोगे तो ये क्या है 50% से ज़्यादा कोटा हो जाएगा, रिजर्वेशन हो जाएगा, जो Indra Sawhney case का वॉयलेशन करेगा, उल्लंघन करेगा। लेकिन एट्टी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट किया गवर्नमेंट ने, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2000, इसमें आर्टिकल 16(4 भी जोड़ा। उसने कहा कि कैरी फॉरवर्ड रूल लागू होगा नेक्स्ट ईयर में। अगर मान लो 100 सीट निकली जी और जिनमें 25 सीट एस सी एस टी के लिए थी और 10 सीट मान लो खाली रह गई, 15 सीट ही भरी और 10 सीट ऐसी हो गई जी एस सी एस टी के स्टूडेंट वगैरह मिले ही नहीं कैंडिडेट इन्हें भरने के लिए, मतलब वो उनमें मेरिट नहीं थी, मतलब एग्जाम ही पास नहीं कर पाए जितनी कट ऑफ गई थी, तो 10 सीट खाली रह गई। तो 10 सीट खाली रह गई, अगले साल निकलेंगी तो इन्हें 100 सीट इन्हें इनमें ही जोड़ दिया जाएगा और ये 10 सीट केवल और केवल एस सी एस टी के लिए होंगी, क्योंकि पिछले साल की है, ये इस साल की नहीं है। तो ये रूल लागू कर दिया गया कब से, एट्टी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट करके। तो ये वैकेंसी क्या है जी, क्योंकि इस साल की वैकेंसी नहीं है, ये पिछले साल की वैकेंसी है, तो ये 50% को जो रिजर्वेशन का कोटा उसको वायलेट नहीं करती जी, Indra Sawhney case को उल्लंघन नहीं करती, ऐसा इसमें जोड़ा गया आर्टिकल 16(4 बी में। अब फिर एक और अमेंडमेंट किया जी टू, 2001 में, 2001 में, एटी फिफ्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट। इसमें क्या कहा गया, इसमें कहा कि it provided for reservation in promotion can be applied with constitutional seniority for government servants belonging to S C S T with retrospective effect from 1995। इसमें कहा गया कि सीनियरिटी के हिसाब से ही रिजर्वेशन दी जाएगी प्रमोशन में। जैसे वो एग्जांपल लिया था हमने रेवेन्यू डिपार्टमेंट का कि 40 ईयर है किसी की, मान लो किसने फोर्टी ईयर जॉब की है और एक मान लो जनरल कैटेगरी का कैंडिडेट है जिसने फोर्टी ईयर तक जॉब की है और एक एस सी एस टी का है जिसने भी फोर्टी ईयर की की है, तो दोनों की अगर सेम है तभी प्रमोशन दिया जाएगा एस सी एस टी को। अगर मान लो जी इसने जनरल कैटेगरी की जो उस वो अपनी जॉब कर चुका है फोर्टी ईयर और एस टी एस टी का जो है उसकी मान लो थर्टी नाइन है थर्टी फाइव ईयर तक जॉब की है, तो तब उसे प्रमोशन नहीं दिया जाएगा। तो ये देखा जाएगी सीनियरिटी देखा जाएगी in term of job year, जो जॉब में कितने साल जॉब की है। और ये रेट्रोस्पेक्टिवली इफेक्ट होगा जी इसका। रेट्रोस्पेक्टिव का मतलब है पास्ट से, मतलब 1995 से ही ये लागू होगा। 1995 से जो लोग जॉब कर रहे हैं उनकी सीनियरिटी कितने साल तक जॉब की है, अगर उनकी बराबर है तो एस सी एस टी को प्रमोशन मिलेगा, ये बोला गया जिसमें सीनियरिटी किसमें देखेंगे, in term of government service में, कि कितने साल तक उसने गवर्नमेंट को सर्विस दी है, सेवा की है गवर्नमेंट की, तो ये देखा जाएगा। फिर इसके बाद जी आया वन हंड्रेड थर्ड अमेंडमेंट जो 2019 में किया गया, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 103 नंबर का। इसमें क्या कहा गया है, जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन है जनरल कैटेगरी के, उनको ई डब्ल्यू एस के नाम से 10% रिजर्वेशन दे दी गई। मतलब ये 50% से ऊपर है जी। 50% जो रिजर्वेशन दी जाती है O B, O B C, S C, S T, physical handicapped या फिर किसी और को जी, जैसे जो रिटायरमेंट होती है जाने गवर्नमेंट जॉब से, एक्स ऑफिस मैन को दिया जाता है, एक्स ऑफिसर को, गवर्नमेंट एक्स ऑफिसर को। तो इसके अलावा 10% रिजर्वेशन दी गई किसको, ई डब्ल्यू एस को, जो जनरल कैटेगरी में पुअर पीपल हैं जी, ऐसे लोग भी हैं जनरल कैटेगरी में जो पुअर पीपल हैं, वो कुछ भी नहीं है उनके पास और वो क्या है जी पिछड़े हुए हैं, तो इनको क्या है 10% रिजर्वेशन दी गई। One hundred third constitutional amendment act से 2019 में ये पास हो गया एक्ट और ये 2020 से लागू भी हो गया। एक आर्टिकल जी, आर्टिकल 335, ये सबसे इंपॉर्टेंट है जी पढ़ना। क्यों? इसका ये आर्टिकल बोलता है कि आप S C S T category को रिजर्वेशन दो, ठीक है कोई बात नहीं दो, लेकिन साथ में आप मेंटेनेंस करोगे एफिशिएंसी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन का। देखो जी ये मतलब नहीं है S C S T category को जॉब में रिजर्वेशन दी जाती है तो इसका ये मतलब नहीं है किसी को भी बैठा देंगे, इनमें भी जो कैपेबल हैं, जिनके पास मेरिट है, उसी को ही रिजर्वेशन दी जाती है। एग्जाम पास करके आते हैं जी, ऐसा नहीं है किसी को भी उठा के बैठा दिया, समझ गए आप। तो जिसके पास मेरिट है, जिसके पास माइंड है, वो ही जाएगा। तो ये देखा जाएगा कि वो एडमिनिस्ट्रेशन को चलाने के लिए काबिल है क्या नहीं है, प्रशासन को जॉब, गवर्नमेंट जॉब करने के काबिल है तो उसके लिए एग्जाम पास करके जाएगा, तो एफिशिएंसी देखा जाएगा एडमिनिस्ट्रेशन की। और अगर आप मान लो जी अपॉइंटमेंट करोगे सर्विस में या फिर प्रमोशन भी करोगे तो एडमिनिस्ट्रेशन की एफिशिएंसी उससे क्या है, अफेक्ट नहीं होनी चाहिए, समझ गए। जब प्रमोशन में भी रिजर्वेशन होगा तो ये देखा जाएगा कि हाँ वो बंदा जिसका S C S T category का उसके पास मेरिट है, वो काबिल है उस पोस्ट के, तभी वो प्रमोट किया जाना चाहिए। ये आर्टिकल 335 बोलता है।
तो उसी को दी जाती है जो कैपेबल है। अब वे फॉरवर्ड में क्या कह सकते हो जी आप, लास्ट में कंक्लूजन में क्या लिख सकते हो आंसर में, मेंस के आंसर में, इसमें लिख सकते हो कि आर्टिकल जो ये है जी 1992 का जजमेंट है Indra Sawhney का केस का, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने 15% रिजर्वेशन लिमिट फिक्स की थी। तो इसमें कह सकते हो कि इसे रिव्यू करने की ज़रूरत है, should be definitely review 50% reservation quota, क्योंकि अभी क्या है इश्यू और नीड अराइज हो रही है, बार बार स्टेट गवर्नमेंट इसका अपोज करती है, तो एक बार सुप्रीम कोर्ट का इसका रिव्यू करना चाहिए, ऐसा लिख सकते हो। दूसरा maintaining federal structure, federal structure को भी मेंटेन रखा जाना चाहिए जी कि स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट में पावर डिवाइड है। फेडरल स्ट्रक्चर का मतलब है जी संघीय ढांचा, हिंदी में बोलते हैं संघीय ढांचा, कि स्टेट गवर्नमेंट मतलब राज्य सरकार और केंद्र सरकार के बीच में जो शक्तियाँ डिवाइड होती हैं, विभाजित होती हैं, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में जो पावर्स डिवाइड होती हैं, तो इनका मेंटेनेंस बैलेंस होना चाहिए जी इनका, कि स्टेट को भी अधिकार हो और सेंट्रल गवर्नमेंट को भी अधिकार हो। दूसरा balancing the reservation and merit, के रिजर्वेशन देने के साथ साथ मेरिट को भी आप मेंटेन रखोगे एडमिनिस्ट्रेशन में। ऐसा नहीं है कि किसी को भी रिजर्वेशन दी जाएगी कि एडमिनिस्ट्रेशन की एफिशिएंसी अफेक्ट नहीं होनी चाहिए। अगर आप रिजर्वेशन दे रहे हो तो कैपेबल कैंडिडेट को ही रिजर्वेशन दोगे, ये भी मेंटेन रखा जाना चाहिए। दूसरा आप लास्ट में लिख सकते हो कि reservation beyond the limit will lead to ignorance of the merit which will disturb the entire administration, कि रिजर्वेशन अगर एक लिमिट से ज़्यादा दी जाएगी तो ये क्या है, मेरिट को ही इग्नोरेंस कर देगी, तो ये पूरे इंटायर एडमिनिस्ट्रेशन को अफेक्ट कर सकती है, डिस्टर्ब कर सकती है। तो रिजर्वेशन और मेरिट एक साथ देखी जानी चाहिए कि रिजर्वेशन उसी हद तक दे दी जानी, दी जानी चाहिए जब तक मेरिट अफेक्ट ना हो। मेरिट का मतलब है जी जो एफिशिएंसी है एडमिनिस्ट्रेशन की, जो एडमिनिस्ट्रेशन का मतलब है जी प्रशासन चलाना, गवर्नमेंट का कामकाज जो चल रहा है उसकी एफिशिएंसी कम नहीं होनी चाहिए, मतलब उसकी जो प्रोडक्टिविटी है जी, उत्पादकता, जैसे जो भी काम करने का है गवर्नमेंट में, उसकी एफिशिएंसी कम नहीं होनी चाहिए, कम मेंटेन रहनी चाहिए, तो इसका भी बैलेंस रखा जाना चाहिए। तो इस लेक्चर में सिर्फ इतना ही जी।